Hello guys, welcome to my YouTube channel world trending. I am Vaibhav और मैं ऐसे ट्रेंडिंग टॉपिक या करंट अफेयर्स पे वीडियोस बनाता हूं, तो प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए, चाइना ने 38 fighter jets including nuclear bombers भेज दिए ताइवान के Airspace में। ये पहली बार नहीं हुआ है, सितंबर में भी चाइना ने 37 फाइटर जेट्स भेज दिया था ताइवान के Airspace में, वो भी तब जब यूएस डिपार्टमेंट के ऑफिशियल ताइवान विजिट पे थे। अब थोड़ा प्रेजेंट कॉन्टेक्स्ट को समझते हैं कि कैसे पिछले पाँच छः सालों से ताइवान चाइना का relation all time adverse condition में है। देखिए, चाइना ताइवान से मिलियंस ऑफ डॉलर्स के पाइनएप्पल इंपोर्ट करता था, लेकिन कुछ समय, कुछ समय पहले ही उसने ये बोलकर बैन कर दिया कि इसमें हार्मफुल क्रिएचर्स हैं जो कि नुकसान पहुंचा सकते हैं चाइना के एग्रीकल्चर को। देखिए, चाइना अब एक बहुत ही इकोनॉमिकली स्ट्रॉन्ग कंट्री है, वो यही टैक्टिस अपनाता है किसी भी कंट्रीज को इकोनॉमिकली नुकसान पहुंचाने के लिए। कुछ ऐसा ही टैक्टिस चाइना ने ऑस्ट्रेलिया के साथ भी करने की कोशिश कर रहा है। जैसे ही ऑस्ट्रेलिया ने ये बोला कि कोरोना वायरस की जांच होनी चाहिए, चाइना ने ऑस्ट्रेलिया के वाइन, ऑस्ट्रेलियन वाइन पे हाई टैक्स, जिसको हम लोग हाई टैरिफ भी बोलते हैं, हाई टैक्स इम्पोज करना स्टार्ट कर दिया, जिससे कोई भी चाइनीज आदमी ऑस्ट्रेलियन वाइन को खरीद ही ना सके। इसका मतलब क्या हुआ, एक तरीके से उसने चाइनीज वाइन, ऑस्ट्रेलियन वाइन को ही बैन कर दिया चाइना में। फिर बाद में आपने एक न्यूज़ सुना होगा ऑकस डील के बारे में, जिसमें यह हुआ था कि यूएस और यूके दोनों मिलकर न्यूक्लियर सबमरीन बना कर देंगे ऑस्ट्रेलिया को, और वो सबमरीन साउथ चाइना सी में यूज होगा चाइना पे नज़र रखने के लिए। ये डील देखकर चाइना इतना गुस्सा हो गया कि ऑस्ट्रेलिया को देख लेने की और अंजाम भुगतने की धमकी तक दे डाले। लेकिन बाद में उसने यही टैक्टिस अपनाते हुए क्या किया, ऑस्ट्रेलियन बीफ पे हाई टैरिफ इम्पोज कर दिया, जिससे कि ऑस्ट्रेलियन बीफ जो है वो चाइना में निर्यात हो ही ना सके। अब थोड़ा चाइना और ताइवान की हिस्ट्री को समझते हैं। देखिए, जब जापान ने अपना विड्रॉ किया चाइना से, तो वहाँ सिविल वार हो गया बिटवीन कम्युनिस्ट पार्टी और केएमटी पार्टी। जो, जो कि केएमटी पार्टी थी बहुत ही काफ़ी बहुत ही लंबे समय से रूल कर रही थी चाइना में, लेकिन सिविल वॉर में केएमटी पार्टी हार जाती है और 1949 में वो भागकर ताइवान में शिफ्ट हो जाते हैं और वहाँ से अपनी सरकार को चलाते हैं। लेकिन इस एक तरह से बोलते हैं ना, एग्जाइल गवर्नमेंट उनके लिए हो जाता है ताइवान। इसीलिए आज हम जो मेनलैंड चाइना है उसको पीआरसी कहते हैं, मतलब पीपुल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना, और ताइवान को आरओसी यानी रिपब्लिक ऑफ चाइना। मतलब आप लोग अगर कहीं रिपब्लिक ऑफ चाइना देखें, जैसे कि कहीं भी ओलंपिक हो रहा है कोई गेम में, तो रिपब्लिक ऑफ चाइना को ताइवान समझिएगा, ना कि चाइना समझ लीजिएगा। देखिए, कुछ समय पहले ही एक, एक न्यूज़ वायरल हुआ था, एक आर्टिकल वायरल हुआ था चाइना का, चाइना का जो था, उसमें ये लिखा हुआ था कि चाइना 2025 तक ताइवान को अपने कंट्रोल में ले लेगा। तो अब दुनिया को ये डर है कि कहीं चाइना इन्वेजन ना कर दे ताइवान पे, और शायद ताइवान रेजिस्ट भी नहीं कर पाएगा, क्योंकि उसके पास सिर्फ तीन लाख की फौज है। और हाँ, उनके पास यूएस एडवांस वेपन जरूर हैं, लेकिन अगर चाइना फुल फ्लेज वार लड़ गया तो फिर without US army Taiwan will not resist, ये सबको पता है। और शायद इसीलिए चाइना लद्दाख में भी ड्रामा कर रहा है ताकि बहुत, और ताइवान लद्दाख में बहुत बड़ा फौज भी उसने खड़ा कर रखा है ताकि जब वो ताइवान पे अटैक करे तो भारत कुछ नहीं कर पाए। आई होप कि आपको ये वीडियो समझ में आ गया होगा। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, और, और हाँ, don't forget to subscribe. Bye bye, जय हिंद।